दस मई, पहला पाठ, प्रेरित चरित्र, अध्याय ग्यारह, पद संख्या उन्नीस से छब्बीस तक। स्तेफनुस को लेकर यरूशलेम में अत्याचार प्रारंभ हुआ था। जो लोग इसके कारण बिखर गए थे, वे फेनिसिया, कुप्रुस तथा अंताकिया तक पहुंच गए। वे यहूदियों के अतिरिक्त किसी को सुसमाचार नहीं सुनाते थे, किंतु उनमें से कुछ कुप्रुस तथा कुरेन के निवासी थे और वे अंताकिया पहुंचकर यूनानियों को भी प्रभु ईसा का सुसमाचार सुनाते थे। प्रभु उनकी सहायता करता था। बहुत से लोग विश्वासी बनकर प्रभु की ओर अभिमुख हो गए। यरूशलेम की कलीसिया ने उन बातों की चर्चा सुनी और उसने बरनाबस को अंताकिया भेजा। जब बरनाबस ने वहां पहुंचकर ईश्वरीय अनुग्रह का प्रभाव देखा तो वे आनंदित हो उठा। उसने सभी से अनुरोध किया कि वे सारे हृदय से प्रभु के प्रति ईमानदार बने रहें, क्योंकि वे भला मनुष्य था और पवित्र आत्मा तथा विश्वास से परिपूर्ण था। इस प्रकार बहुत से लोग प्रभु के शिष्यों में सम्मिलित हो गए। इसके बाद बरनाबस साउल की खोज में तरसुस चला गया और उसका पता लगाकर उसे अंताकिया ले आया। दोनों एक पूरे वर्ष तक वहाँ की कलीसिया के यहाँ रहकर बहुत से लोगों को शिक्षा देते रहे। अंताकिया में शिष्यों को पहले पहल मसीही नाम मिला। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य, समस्त राष्ट्रों उसकी महिमा गाओ। प्रभु ने पवित्र पर्वत पर अपना नगर बसाया है। वे याकूब के अन्य नगरों की अपेक्षा सिय्योन के फाटकों को अधिक प्यार करता है। ईश्वर के नगर लोग तेरा गुणगान करते हैं। अनुवाक्य,
समस्त राष्ट्रों उसकी महिमा गाओ।
मिस्र और बाबुल के लोग उसके नागरिक कहलाएंगे। फिलिस्तिया, तिरूस और इथोपिया सिय्योन को अपना जन्म स्थान मानेंगे।
सब लोग सिय्योन को अपनी माता कहेंगे, क्योंकि सब वही उत्पन्न हुए हैं। सर्वोच्च प्रभु उसे सुदृढ़ बनाए रखता है। अनुवाक्य।
समस्त राष्ट्रों उसकी महिमा गाओ।
प्रभु राष्ट्रों की सूची में उनके विषय में लिखता है कि सिय्योन उनका जन्म स्थान है। सबके सब नृत्य करते हुए सिय्योन का गुणगान करते हैं। अनुवाक्य।
समस्त राष्ट्रों उसकी महिमा गाओ।
जय घोष, हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ पहचानती हैं, मैं उन्हें जानता हूँ और वे मेरा अनुसरण करती हैं। अनुवाक्य। हालेलुया।
हालेलुया।
संत योहन द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय दस पद संख्या बाईस से तीस। उन दिनों यरूशलेम में प्रतिष्ठान पर्व मनाया जा रहा था। जाड़े का समय था। ईसा मंदिर में सुलेमान के मंडप में टहल रहे थे। यहूदियों ने उन्हें घेर लिया और कहा, आप हमें कब तक असमंजस में रहेंगे? यदि आप मसीह हैं तो हमें स्पष्ट शब्दों में बता दीजिए। ईसा ने उन्हें उत्तर दिया, मैंने तुम लोगों को बताया और तुम विश्वास नहीं करते। जो कार्य मैं अपने पिता के नाम पर करता हूँ, वे ही मेरे विषय में साक्ष्य देते हैं। किंतु तुम विश्वास नहीं करते, क्योंकि तुम मेरी भेड़ें नहीं हो। मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ पहचानती हैं, मैं उन्हें जानता हूँ और वे मेरा अनुसरण करती हैं। मैं उन्हें अनंत जीवन प्रदान करूँगा, उनका कभी सर्वनाश नहीं होगा और उन्हें मुझसे कोई नहीं छीन सकेगा। उन्हें मेरे पिता ने मुझे दिया है, वह सबसे महान है, उन्हें पिता से कोई नहीं छीन सकता। मैं और पिता एक हैं। ये प्रभु का पवित्र सुसमाचार है।
ख्रीस्त की जय।